बिग बॉस के घर में मौसम बदलता रहता है कभी प्यार, कभी लड़ाई, कभी दोस्ती, तो कभी किसी एक के खिलाफ पूरा घर और अभी शालीन भानोट के साथ भी ऐसा ही हो रहा है जहां शालीन भानोट वर्सेस बिग बॉस हाउस चल रहा है सभी घरवालों ने शालीन भानोट को टार्गेट करना शुरू कर दिया तो ऐसे में सवाल है कि क्या शालीन भानोट घर में सरवाइफ कर पाएंगे या घर से बाहर हो जाएंगे चलिए आपको भी बताते हैं कि शालीन भानोट को कैसे टार्गेट किया जा रहा है दरसल इस बार के वीकेंड के वार में सारे घरवाले शालीन के खिलाफ हो जाते हैं जहां सबसे पहले तो सलमान खान एक टास्क लेकर आते हैं जिसमें घरवालों को एक फुटबॉल के उपर उस सदसे की तस्वीर लगानी है जिसको वो घर से एलिमिनेट करना चाते हैं फिर उस फुटबॉल को घर के बाहर के गेट से फैक देना है अब इस टास्क में लगभग सारे घरवाले शालीन को घर से बाहर भेजना चाते हैं सबसे पहले अर्चना गौतम आती हैं वो कहती हैं यहाँ पर सब लोग अलग-अलग खेल रहे हैं पर जो शालीन हैं मुझे नहीं लगता वो ट्रोफी डिजर्व करते हैं इतना कहकर वो शालीन की तस्वीर फुटबॉल पर लगा कर बाहर फैक देती हैं इसके बाद आती है निमरत कौर वो कहती हैं हम सभी लोग यहाँ पर अपना आपा खो देते हैं फिर शालीन की ओर इशारा करते हुए कहती हैं लेकिन वो गुस्से में कुछ ऐसी चीजें बोल देते हैं जो नहीं कहनी चाहिए फिर शालीन की तस्वीर फुटबॉल पर लगा कर बाहर फैक देती हैं फिर एमसी स्टैन भी शालीन का ही नाम लेते हैं और कहते हैं अब टाइम हो गया है भाई का घर पर जाने का फिर अंकित आते हैं और वो शालीन पर जोरदार तंज कसते हैं वो कहते हैं हर जगह जाकर अलग-अलग बाते करते हैं पहले मुझे बोलते थे कि मैं प्रियंका के पीछे चिप कर खेल रहा हूँ और शालीन का ये बहेवियर किसी को भी पसंद नहीं आया खेर अब जनता भी शालीन भनोट वर्सेस बिग बॉस हाउस पर रियक्ट कर रही है जहां एक यूजर ने अपनी राय देते हुए लिखा है शालीन नहीं तो कंटेंट नहीं बट घरवालों का पॉइंट सही है बहु शालीन इस खेल के लायक नहीं है तो जनता भी शालीन के खिलाफ हो गई है और घरवाले भी तो ऐसे में देखना होगा कि घर में वो कैसे सर्वाइव करते हैं फिलाल आपको क्या लगता है शालीन सर्वाइव कर पाएंगे कमेंट करके अपनी राय ज़रूर बटाएं